Hello student, welcome to my YouTube channel math study point. Student देखिएगा, हमारा ये Numerical Analysis में Numerical Differentiation का चैप्टर चल रहा है और इस Numerical Differentiation का एक वीडियो मैंने आपको प्रोवाइड कर दिया है। और Student अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है तो फर्स्टली उस वीडियो को देखिएगा। उस वीडियो में हमने इक्वल इंटरवल के ऊपर क्वेश्चन डिस्कस किए थे, जैसे न्यूटन फॉरवर्ड और न्यूटन बैकवर्ड के ऊपर। आज इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे इंटरवल अनइक्वल होगा, उस पर बेस्ड हम एक क्वेश्चन करेंगे। ठीक है, ठीक है Student, आइए देखिएगा एक क्वेश्चन हम डिस्कस करते हैं। देखिएगा जैसे ये है फ्रॉम द फॉलोइंग डाटा, ये फॉलोइंग डाटा हमें गिवन है, आपसे कह रहे हैं एफ डैश टेन की वैल्यू निकालिएगा। देखिए फर्स्टली आप ना यहाँ चेक करो इंटरवल इक्वल है या अनइक्वल है। देखिएगा फाइव, फाइव और थ्री में कितने का डिफरेंस टू, इलेवन और फाइव में कितने का डिफरेंस है सिक्स। ठीक है, तो ये हमारा क्या है, अनइक्वल इंटरवल है। तो अनइक्वल इंटरवल के लिए हमारे पास दो फार्मूले से हैं, एक है लैग्रेंजिस Interpolation Formula और एक Newton divided difference interpolation formula for unequal interval. इन फार्मूलों का हम यूज करेंगे। और सुन देखिए, जब भी हमारा क्वेश्चन derivative, जिस मतलब किसी पॉइंट पर डिफरेंशिएशन के लिए कहा जाए, तो वैसे तो हम लैग्रेंजिस इंटरपोलेशन और Newton Divided Difference किसी भी फार्मूले का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन derivative के केस में Student मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि आप ना Newton Divided Difference Interpolation फॉर्मूले का ही यूज़ करिए, क्योंकि लैग्रेंजिस इंटरपोलेशन फॉर्मूले में जो फार्मूला होता है वो न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर के टर्म्स में होता है। जब हम इसको derivative करेंगे, उसका डिफरेंशिएशन फाइंड आउट करेंगे, तो काफ़ी कैलकुलेशन कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगी। तो इस केस में हम Newton Divided Difference Interpolation फॉर्मूले का यूज़ करेंगे। ठीक है, चलिए टेबल बनाते हैं। फर्स्टली हम देखिएगा to construct divided difference table. ठीक है, Divided Difference टेबल को देखिए Student हम कंस्ट्रक्ट करते हैं। इधर लिखिएगा x, ये आपका three, five, eleven, twenty seven, thirty four. ठीक है Student देखिएगा, और y equals to f of x, तो ये वैल्यू देखिएगा कितना, minus thirteen, twenty three, eight nine nine, one seven three one five, three five six zero six. ठीक है, Divided Difference Student देखिएगा, पहले हम फर्स्ट ऑर्डर का कंस्ट्रक्ट करते हैं इस तरह से, Divided Difference फर्स्ट ऑर्डर ये कह सकते हैं। तो Student देखिएगा इसको कंस्ट्रक्ट करने का तरीका क्या है, नेक्स्ट वैल्यू 23, इन दोनों के मिड में लिखना है, 23 माइनस थर्टीन, तो माइनस माइनस प्लस, और अपॉन में देखिएगा 5 माइनस थ्री। ठीक है, इसकी कैलकुलेशन अभी करेंगे, और eight nine nine minus twenty three upon में इलेवन माइनस फाइव। ठीक, और Student इसकी कैलकुलेशन करते हैं one seven three one five minus eight nine nine. ठीक है, इनका मिड में लिखना है आपको, ध्यान रखिएगा, ट्वेंटी सेवन माइनस इलेवन, ठीक, और देखिएगा three five six zero six minus one seven three one five और अपॉन में देखिएगा thirty four minus twenty seven. ठीक है, इसकी कैलकुलेशन करते हैं। तो Student ये आ रहा है टू सिक्स वन थ्री। ठीक है, और Student देखिएगा निवला स्क्वायर फाइव एक्स। ठीक है, अब इन दोनों के मिड में लिखिएगा आप लोग, ये वैल्यूज़ को यहाँ लिखा जाएगा। तो इसमें क्या दिखेगा, one four six minus one eight. अब यहाँ पर ना टू टू का डिफरेंस हम डिवाइड करें, जैसे हमने फाइव माइनस थ्री किया था, अब यहाँ पर आएगा इलेवन माइनस थ्री। ठीक, इलेवन माइनस थ्री। इसी तरह Student यहाँ देखिए इन दोनों के मिड में one zero two six minus one four six, two two का डिफरेंस ट्वेंटी सेवन माइनस फाइव। ठीक, इसी तरह Student यहाँ देखिएगा two six one three minus one zero two six, thirty four, two का डिफरेंस थर्टी फोर माइनस इलेवन। ठीक, ये करिएगा सिक्सटी नाइन। ठीक है, Divided difference थर्ड ऑर्डर। तो Student देखिएगा फोर्टी माइनस सिक्सटीन। ठीक है, इसमें आपका आएगा तीन तीन का डिफरेंस, थ्री का डिफरेंस, जैसे यहाँ इलेवन माइनस थ्री आया था, आप देखिए one two three, twenty seven minus three. Next देखिएगा sixty nine minus forty, one two three, thirty four minus five. इस तरह से आप लोग करिएगा, ये आएगा ना one two three, thirty four minus five, thirty four. ठीक है, ये कैलकुलेशन करते हैं हम वन, फिर देखिएगा sixty nine minus forty, twenty nine, तो ये भी हमारा वन आएगा। नेक्स्ट वैल्यू हमारा ज़ीरो आएगा, इसको बनाने का कोई वो नहीं है, अगर नेक्स्ट वैल्यू आप बनाएंगे ना Student तो ज़ीरो ही निकल कर आएगा। ठीक है, तो Student ये हमने Divided Difference टेबल को कंस्ट्रक्ट कर लिया। तो Student यहाँ पर जो हम वैल्यूज़ को नोट करते हैं इस तरह से नोट करते हैं Newton Divided Difference टेबल, ये वैल्यूज़ को आप नोट करेंगे, इन वैल्यूज़ को, ठीक है, इन वैल्यूज़ को आप नोट करेंगे। नेक्स्ट हमने इसलिए नहीं बनाया, वन माइनस वन क्या आ जाएगा ज़ीरो, तो उसका कोई बेनिफिट नहीं रहेगा। तो Student अब आप Newton Divided Difference interpolation formula का यूज़ करिएगा। तो आप लोग लिखिएगा we have Newton's Divided Difference interpolation formula for unequal intervals. तो Student देखिएगा y equals to f of x, तो ये हमारे पास फार्मूला था f of x naught x minus x naught f of x naught comma x one X minus x naught, x minus x one, f of x naught, x one और एक्स टू। Student एक वैल्यू और लिखिएगा आप, x minus x naught, x minus x one, x minus x two, f of x naught, x one, x two and x three. तो Student देखिएगा ये हमने Newton Divided Difference Interpolation फॉर्मूले का यूज़ किया है क्योंकि यहाँ पर इंटरवल आपको अनइक्वल दे रखा था। अब आपको देखिए derivative डिफरेंशिएट करना है एक्स के रेस्पेक्ट ऑफ वैल्यू किस पॉइंट पे निकालना है, एक्स बराबर टेन पर, तो इसको आप डिफरेंशिएट कर दीजिएगा। चलिए Student इसको डिफरेंशिएट करते हैं। On differentiating with respect to x, इसको ना एक्स के रेस्पेक्ट में आप डिफरेंशिएट करिएगा। तो आप देख रहे हैं एफ डैश एक्स, इसको हमने डिफरेंशिएट किया। तो Student देखिएगा आप लोग ये f, f of x naught, ये वैल्यू क्या है हमारा, कांस्टेंट है, तो इसका डिफरेंशिएट क्या आ जाएगा, जीरो। ठीक है, देखिए यहाँ पर एक्स आ रहा है तो इस एक्स का डिफरेंशिएट करेंगे वन, एक्स नॉट का करेंगे zero, x minus x naught का वन, और ये क्या बचेगा आपका x naught comma x one. ठीक है, नेक्स्ट आगे देखिएगा आप लोग, अब इन दोनों में प्रोडक्ट रूल लगेगा। आप देखिएगा दो टर्म एक्स एक्स, तो प्रोडक्ट रूल अप्लाई करते हैं हम। एक्स माइनस एक्स नॉट का करा तो वन आ गया, एक्स माइनस देखिएगा एक्स वन, आगे देखो एक्स माइनस एक्स नॉट, इस एक्स माइनस एक्स वन का करेंगे तो वन आ जाएगा। ठीक है, फिर आप इसको लिखिएगा x naught x one x two, ये लिखा हमने। इसी तरह से Student यहाँ देखिएगा एक दो तीन, तीन टर्म हमारे प्रोडक्ट में है, तो हम क्या करेंगे, आ, किसी एक टर्म का करेंगे, दो टर्म एज इट इज रहेगा, इसमें प्रोडक्ट रूल अप्लाई करते हैं। देखिए x माइनस एक्स नॉट का करा तो वन, और ये टर्म एज इट इज रहेगा x minus x one, x minus x two. ठीक है, अब यहाँ देखो x minus x naught as it is रहेगा, x minus x one one आ जाएगा, एक्स माइनस एक्स टू। ठीक है, नेक्स्ट टर्म और लिखिएगा एक्स माइनस एक्स नॉट और एक्स माइनस एक्स वन। इस केस में हम एक्स माइनस एक्स टू का करेंगे तो ये वन आ जाएगा Student, और ये टर्म हाँ ब्रैकेट में लिखिएगा इसको पूरा ऐसे, यहाँ पर x naught x one x two x three. ठीक है, ये इस Newton Divided Difference Interpolation फॉर्मूले का हमने derivative फाइंड आउट कर लिया। Student देखिएगा वैल्यू किस में निकालना है, एक्स इक्वल्स टू टेन पर, तो आप यहाँ x equals to ten put कर दीजिए, एक्स के प्लेस पर ten, putting x equals to ten. चलिएगा भाई एक्स बराबर टेन पुट करते हैं तो एफ डैश टेन आ गया, देखिएगा आप। हाँ यहाँ देखिएगा divided difference first order, divided difference first order की वैल्यू कितना है एटीन, इस वैल्यू को हमने एटीन पुट किया। आगे देखिएगा एक्स के प्लेस पर आप क्या पुट कर रहे हैं टेन, अब देखिएगा एक्स वन Student देखिएगा ये वैल्यू क्या है हमारा एक्स नॉट, ये आपका एक्स वन, ये आपका एक्स टू, ये आपका एक्स थ्री और ये जो वैल्यू है ये क्या हमारा एक्स फोर है। चलिए इस वैल्यूज़ को रखते हैं एक्स माइनस एक्स वन, तो एक्स वन देखिएगा कितना है फाइव, तो आप देख रहे हैं टेन माइनस फाइव, एक्स कितना फाइव, एक्स नॉट देखिए कितना है आपका थ्री, ये वैल्यू रखिएगा divided difference of second order, ये देखिएगा कितना है आपका सिक्सटीन, तो ये सिक्सटीन हमने यहाँ पुट किया। नेक्स्ट आगे देखिएगा एक्स की वैल्यू कितना है टेन, एक्स वन आपका कितना है five, ten minus five, X two की वैल्यू देखिएगा कितना है इलेवन, एक्स की वैल्यू टेन, एक्स नॉट कितना है आपका three, x minus x two कितना है आपका इलेवन, ठीक है ना। इन वैल्यूज़ को हम यहाँ पुट कर रहे हैं। नेक्स्ट आगेगा एक्स की वैल्यू टेन, एक्स नॉट कितना है आपका three, x minus x one कितना है आपका फाइव, ठीक है। Divided Difference, अब ये क्या आ रहा है हमारा थर्ड ऑर्डर, कितना आ रहा है वन, तो इस वैल्यू को वन यहाँ पुट करेगा। कैलकुलेशन Student देखिए करते हैं इसकी, एफ डैश टेन, ये आपका एटीन मल्टीप्लाई बाई सिक्सटीन, देखिए Student कितना आ गया वन नाइन्टी टू, ठीक है। अब इसकी कैलकुलेशन करते हैं हम इंटू वन, ठीक है। तो देखिएगा Student इसका कैलकुलेशन आता है आपका eighteen one ninety two twenty three, ठीक है Student, ये हमारा आ रहा है ट्वेंटी थ्री। तो Student देखिएगा एफ डैश टेन मतलब फंक्शन का derivative हम एक्स इक्वल्स टू टेन पर निकालते हैं तो वैल्यू कितना आ रहा है हमारा टू हंड्रेड ट्वेंटी थ्री। तो Student देखिएगा यहाँ पर क्या था, Unequal इंटरवल था, तो इसलिए हमने अनइक्वल के लिए हमारे पास दो फार्मूले हैं, लग्रेंजिस या Newton Divided Difference, उस फार्मूले का यूज़ करिएगा। अगर हम लग्रेंजिस Interpolation फार्मूले का यूज़ करते तो उससे ना न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर ये टर्म्स आती तो लग रहे हैं, तो उसको जब हम derivative फाइंड आउट करते ना तो कैलकुलेशन काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है, इसलिए मैंने यहाँ पर Newton Divided Difference interpolation फार्मूले का यूज़ किया है। सो Student उम्मीद करता हूँ आप लोगों को आज का ये मेरा लेक्चर पसंद आया होगा। अगर आप लोगों को मेरा ये आज का लेक्चर पसंद आया है तो प्लीज़ Student इस लेक्चर को अपने फ्रेंड्स में शेयर करिएगा, इसको लाइक करिएगा, इस पर कमेंट्स करिएगा। और अगर आप लोगों ने मेरा चैनल Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe कर लीजिए और साथ में Student बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे मैं जो लेटेस्ट वीडियो अपलोड करता रहता हूँ उसका नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलता रहेगा। ठीक है Student, थैंक यू।